नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में पचहत्तर हजार प्राथमिक शिक्षकों की बम्पर बहाली। राज्य के प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों में लगभग पचहत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति की कवायद शुरू कर दी गई है। इसके लिए नए पद सृजन के साथ साथ नियुक्ति नियमावली में संशोधन की तैयारी चल रही है। जितने पदों पर नियुक्ति होगी उनमें वर्ष 2015-16 में नियुक्ति के बाद रिक्त रह गए पद भी शामिल हैं। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने से पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजन करने पर विचार कर रहा है। हालांकि इस पर अभी अंतिम निर्णय नहीं हुआ है। यदि इस पर सहमति नहीं बनती है तो शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने से पहले भी शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। झारखंड में फिलहाल बारिश से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो 30 सितंबर तक रुक रुक कर बारिश होने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को गढ़वा और चतरा जिले के कुछ भागों में मेघ गर्जन के साथ बारिश हुई। वहीं आज शनिवार को वज्रपात के साथ मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिकों ने इस दौरान वज्रपात की आशंका जताई है। ऐसे में घर से बाहर निकलने वक्त सावधान रहने की अपील की गई है। झारखंड में स्कूल खुले। झारखंड सरकार द्वारा छठी से आठवीं तक कक्षा की ऑफलाइन क्लास शुरू करने की अनुमति दिए जाने के बाद शुक्रवार 24 सितंबर से करीब 18 महीने बाद सभी सरकारी स्कूलों में पढ़ाई शुरू हो गई है। ऐसे में पहले दिन स्कूल पहुंचे विद्यार्थियों में जबरदस्त उत्साह देखने को मिला। बता दें, करीब 18 माह बाद दोस्तों को देख मुस्कुराहट यह बात बता रही थी कि छात्र दोस्तों से मिलने के लिए कितने बेकरार थे। वहीं सुरक्षा व सतर्कता के साथ स्कूल खुले तो छात्रों के साथ ही शिक्षकों के भी चेहरे खिले नजर आए। आईटीआई एडमिशन काउंसलिंग के डेट बदले। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद ने राज्य के सरकारी व गैर सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में दाखिले के लिए होने वाली काउंसलिंग की तिथियों में संशोधन किया है। पहली काउंसलिंग के तहत सीटों का आवंटन पहले 21 से 28 सितंबर तक होना था। अब सीटों का आवंटन 24 सितंबर से 5 अक्टूबर के बीच होगा। इसी दौरान संस्थानों में नामांकन भी होगा। वहीं दूसरी काउंसलिंग के तहत ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तथा विकल्प भरने का कार्य अब 9 से 14 अक्टूबर के बीच होगा। वहीं 20 से 25 अक्टूबर के बीच सीटों का आवंटन होगा तथा इसी बीच नामांकन भी होगा। झारखंड में कंप्यूटर ऑपरेटर की 1500 पदों पर भर्ती। झारखंड की ग्राम पंचायतों में एक माह के भीतर लंबित नियुक्ति की प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। शुक्रवार को पंचायती राज सचिव राहुल शर्मा और निदेशक राजेश्वरी बी इस बाबत विभागीय पदाधिकारियों को निर्देश दिया।
बता दें कि कंप्यूटर ऑपरेटर समेत तकरीबन 1500 पदों पर बहाली की प्रक्रिया पूरी की जानी है। बैठक में विभागीय सचिव राहुल शर्मा ने त्रिस्तरीय पंचायतों में 2 अक्टूबर से 21 जनवरी तक चलने वाले पीपल्स प्लान कैंपेन को लेकर भी दिशा निर्देश दिए। उन्होंने पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि को हर हाल में समयबद्ध खर्च करने का निर्देश सभी जिलों को दिया है। झारखंड के सात डीएसपी का तबादला। राज्य सरकार ने प्रदेश के सात डीएसपी का तबादला कर दिया है। बता दें, झारखंड जगुआर के डीएसपी प्रदीप उरांव को साहेबगंज के बड़हरवा का एसडीपीओ बनाया गया है। बड़हरवा के एसडीपीओ के पद पर इससे पहले डीएसपी प्रमोद कुमार मिश्रा थे, जिन्हें रूपा तिर्की मामले में विवादित बातचीत से संबंधित ऑडियो वायरल होने के बाद हटा दिया गया था। इसके बाद से ही यह पद रिक्त था। भाजपा नेता की हत्या का खुलासा। रांची जिला भाजपा अनुसूचित जाति जनजाति मोर्चा के अध्यक्ष जीतराम मुंडा की हत्या ओरमांझी के साहेर गांव में रहने वाले मनोज मुंडा ने कराई थी। उसके ताल्लुकात पीएलएफआई से भी है। बता दें, हत्या के घटना के बाद हिरासत में लिए गए दो संदिग्धों से पूछताछ में जुटी पुलिस टीम को यह जानकारी मिली है। यह पता चला है कि मनोज के आग्रह पर जीतराम की हत्या के लिए पीएलएफआई ने शूटर भेजे थे। जांच में पुलिस को यह भी पता चला है कि जिस समय जीतराम पुतल दहन कार्यक्रम में शामिल था, उस समय से उसकी गतिविधियां पर दो अपराधी नजर रखे हुए थे। जेएसएससी की नई नियुक्ति नियमावली रद्द करने को हाई कोर्ट में चुनौती। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा की नई नियमावली को असंवैधानिक बताते हुए रद्द करने के लिए Jharkhand High court में याचिका दायर की गई है। याचिका में नई नियमावली के कई प्रावधानों को चुनौती दी गई है और अदालत से इसे निरस्त करने का आग्रह किया गया है। बता दें, कुशल कुमार, रमेश हांसदा और अन्य ने यह याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि नई नियमावली में राज्य के संस्थानों से दसवीं और प्लस टू योग्यता वाले अभ्यर्थियों को ही परीक्षा में शामिल होने की अनिवार्यता शर्त रखी गई है। इसके अलावा चौदह स्थानीय भाषाओं में हिंदी और अंग्रेजी को बाहर कर दिया गया है, जबकि उर्दू, बांग्ला और उड़िया सहित बारह अन्य अस्थायी भाषाओं को रखा और शामिल किया गया है। स्तन कैंसर की सत्तर प्रतिशत मरीज तीसरे और चौथे स्टेज में पहुंचते हैं अस्पताल। अक्टूबर महीने को स्तन कैंसर जागरूकता महीने के रूप में मनाया जाता है। बता दें, रांची के आईएमए भवन में रिची अस्पताल के द्वारा शनिवार को कार्यशाला का आयोजन किया जाएगा। बता दें, रिची अस्पताल की डॉक्टर नम्रमा हंसरिया ने बताया कि झारखंड के सत्तर फीसदी स्तन कैंसर मरीज ऐसे हैं जो तीसरे और चौथे स्टेज में अस्पताल पहुंचते हैं। ब्रेस्ट कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिसे बहुत आसानी से पहचाना जा सकता है। आम लोगों में इस बीमारी के प्रति जागरूकता की कमी है। उन्हें बताया कि स्तन में परेशानी होने के बाद भी अधिकतर महिलाएं शर्म के कारण डॉक्टर के पास नहीं पहुंचती।
झारखंड में बारह नए केस मिले हैं, जिसमें से रांची से दस, देवघर से एक और जामताड़ा से एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या बहत्तर है। भारत में उनतीस हज़ार पाँच सौ उनसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख चौरानवे हज़ार छः सौ चौदह है। सरना कोड को लेकर चौदह पंद्रह नवंबर को दिल्ली में बैठक और धरना। सरना कोड को लेकर शुक्रवार को हरमू स्थित देसावली में राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान की बैठक हुई। अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा उरांव ने की। जानकारी दी गई कि मुख्यमंत्री शनिवार को भारत सरकार के गृह मंत्री से सरना कोड और जातीय जनगणना को लेकर दिल्ली में मुलाकात करेंगे और बैठक करेंगे, जिसमें कई राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। इसी क्रम में सरना धर्म कोड को लेकर आगे क्या रणनीति होगी, इस पर चर्चा की गई। सहमति बनी कि चौदह पंद्रह नवंबर को दिल्ली में कई राज्यों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक होगी और जंतर मंतर में धरना दिया जाएगा। खूंटी में मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना की शुरुआत। दुकान, मॉल, वाहन, यात्री वाहन, रेस्टोरेंट, आधुनिक खेती या अन्य लघु एवं कुटीर उद्योग स्थापित करने के लिए ऋण मुहैया कराने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना की शुरुआत शुक्रवार को की गई है। बता दें, झारखंड सरकार की मदद से सूबे में स्वरोजगार के दरवाजे खुल रहे हैं। राज्य के बेरोजगार युवाओं के हित में मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना का शुभारंभ किया गया। इस योजना के अंतर्गत किसी भी तरह का ऋण की सुविधा उपलब्ध है। योजना के तहत अनुदानित दर पर 25 लाख रुपए तक का लोन उपलब्ध कराया जाएगा। वहीं पचास हज़ार तक के ऋण की राशि प्राप्त करने के लिए किसी तरह की सिक्योरिटी देने की आवश्यकता नहीं होगी। यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा में जमशेदपुर के कनिष्क को तैंतालीसवां रैंक। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा 2020 का फाइनल रिजल्ट आ गया है। बता दें, झारखंड के स्टूडेंट भी परचम लहराए हैं। जमशेदपुर के कनिष्क को तैंतालीसवां स्थान हासिल हुआ है। इसके अलावा हजारीबाग के उत्कर्ष कुमार को पचपनवां और भावना कुमारी को तीन सौ छिहत्तर रैंक तथा रांची जिला अंतर्गत बुड्डू की रहने वाली पूजा कुमारी को चार सौ बहत्तरवां रैंक मिला है। झारखंड में इंडस्ट्रीज के सफल संचालन को लेकर सरकार गंभीर। झारखंड में उद्योगों का संचालन सुगम तरीके से चले, इसको लेकर हेमंत सरकार गंभीर दिख रही है। राजधानी रांची के बाद लौह नगरी जमशेदपुर के विभिन्न औद्योगिक संगठनों के साथ उद्योग सचिव पूजा सिंघल ने बैठक की। बैठक में उद्योगों के संचालन की हर छोटी बड़ी अड़चन दूर करने के लिए विभाग लगातार प्रयासरत है। इसी के तहत जमशेदपुर के औद्योगिक संगठनों की राय ली गई। उद्योग सचिव पूजा सिंघल ने कहा कि इसी के तहत विभाग रिफॉर्म के ट्रैक पर है। निवेश की आकर्षक नीति बनाई गई है। सिंगल विंडो के तहत मामले का निष्पादन किया जा रहा है। अब कोई भी आवेदक अपने आवेदन की स्थिति को ऑनलाइन ट्रैक कर सकता है।
पलामू एसीबी ने गढ़वा रिकॉर्ड रूम के बड़ा बाबू को किया गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो पलामू की टीम ने शुक्रवार को गढ़वा जिला स्तरीय रिकॉर्ड रूम के प्रधान लिपिक रविंद्र पांडे को रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। उन्हें पलामू एसीबी की टीम ने समाहरणालय स्थित रिकॉर्ड रूम से ही कार्यालय अवधि में पैंतालीस सौ रुपये लेते गिरफ्तार किया। इसके अलावा एसीबी की छापेमारी में उनके सहीजना मोहल्ला स्थित घर से भी बीस हजार रुपये बरामद किए गए। बता दें, श्री पांडे के खिलाफ गढ़वा शहर के टंडवा मोहल्ला निवासी बनारसी प्रसाद गुप्ता के पुत्र सत्यम कुमार ने एसीबी में शिकायत दर्ज कराई थी। हजारीबाग सदर अस्पताल का डाटा मैनेजर चार हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। झारखंड के हजारीबाग सदर अस्पताल के जिला डाटा मैनेजर दिवाकर अम्बष्ट को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने शुक्रवार को चार हजार रुपये घूस लेते गिरफ्तार कर लिया है। प्राथमिकी दर्ज करने के बाद उसे जेल भेज दिया गया। बता दें, डाटा मैनेजर दिवाकर ने बरही के गोरिया कारमा निवासी जगेश्वर महतो से आयुर्वेदा मेडिकल जेपी क्लिनिक का रिन्यूअल कराने के नाम पर पाँच हजार घूस की मांग की थी। प्रीति तिवारी झारखंड महिला क्रिकेट अंडर 19 की कैप्टन। हजारीबाग जिले के बड़कागांव प्रखंड के ग्राम ढेंगा निवासी प्रभु दयाल तिवारी की 18 वर्षीय पुत्री प्रीति तिवारी को झारखंड स्टेट महिला क्रिकेट अंडर 19 टीम का कप्तान चुना गया है। बता दें, इनकी कप्तानी में ही 28 सितंबर को नागपुर में पाँच राज्यों के बीच मैच खेला जाएगा। प्रीति तिवारी को Jharkhand state cricket association under 19 का कप्तान चुने जाने से बड़कागांव के लोग काफ़ी खुश हैं। रांची से हटाए जाएंगे बिजली के खुले तार। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के रांची सर्किल को बिजली विभाग की तरफ से पंद्रह हजार नए पोल और 1500 किलोमीटर लंबा एरियर केबल दिया जाएगा। इसमें से 700 पोल और 500 किलोमीटर एरियर केबल की पहली खेप मिल चुकी है। बता दें, राजधानी के विभिन्न इलाकों में जरूरत के हिसाब से पोल और एरियर केबल लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। शहर के सभी इलाकों में एरियर केबल लगाए जाएंगे। पॉलीथीन के खिलाफ छापेमारी अभियान। रांची नगर निगम की इन्फोर्समेंट टीम ने शुक्रवार को प्रतिबंधित पॉलीथीन कैरी बैग के खिलाफ अपर बाजार में छापेमारी अभियान चलाया। छापेमारी अभियान के दौरान इन्फोर्समेंट टीम ने अपर बाजार की बारूद गली स्थित साई ट्रेंड्स से आठ बोरा पॉलीथीन कैरी बैग बरामद किया है। इसे निगम की टीम ने जब्त कर लिया है। इसके बाद साई ट्रेडर्स के संचालक अनिल कुमार गुप्ता पर प्रतिबंधित पॉलीथीन रखने और उसकी खरीद बिक्री करने के आरोप में एक लाख का जुर्माना लगाया गया है।
झारखंड में शिक्षक भर्ती से पहले टेट परीक्षा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने से पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने पर विचार कर रहा है। हालांकि इस पर अभी अंतिम निर्णय नहीं हुआ है। यदि इस पर सहमति नहीं बनती है तो शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने से पहले भी नियुक्ति परीक्षा शुरू की जा सकती है। बता दें कि राज्य में शिक्षक पात्रता परीक्षा अभी तक महज दो बार वर्ष 2012 तथा 2016 में ही हुई है। पंचायत सचिव नियुक्ति मामले में 10 दिनों में फैसला। Jharkhand High court के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने राज्य के गैर अनुसूचित 11 जिलों में हाई स्कूल शिक्षकों, पंचायत सचिव व निम्न वर्गीय लिपिकों की नियुक्ति मामले में दायर विभिन्न याचिकाओं पर सुनवाई की। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से महाधिवक्ता राजीव रंजन ने अदालत को बताया कि सरकार 10 दिनों के अंदर नियुक्तियों के मामले में फैसला कर लेगी। बाबा मंदिर में दर्शन पूजा के लिए जारी किया गया दूसरा लिंक भी कारगर नहीं दिख रहा है। बता दें इसमें कई खामियां हैं। यही वजह है कि अव्यवस्था से बचने के लिए मंदिर प्रशासन की ओर से सभी भक्तों को प्रवेश दिया जा रहा है। गुरुवार से darshan dot Babadham dot O R G website का लिंक ई पास के जरिए जारी किया गया था। इसका लिंक जारी होते ही एक सप्ताह तक स्लॉट बुक भी हो गया, लेकिन ई पास का प्रिंट नहीं निकलने के कारण परेशानी हो रही है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.